भाषा का वह घटक जो ध्वनि की गति के अनुक्रम संचालन में उसकी रचना संबंधित नियम की चर्चा करता है उसे क्या कहते हैं? ये था पिछले जो भाग है उसका एच डब्ल्यू क्वेश्चन। तो देखिएगा, भाषा का वह घटक जो ध्वनि की गति के अनुक्रम संचालन में उसकी रचना संबंधित नियम की चर्चा करता है उसे क्या कहते हैं? व्याकरण, अर्थ विज्ञान, स्वर विज्ञान, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर जो होगा वह तीन होगा, स्वर विज्ञान। यानी भाषा का वह घटक जो ध्वनि की जो गति होती है उसके अनुक्रम का संचालन करता है उसको हम लोग स्वर विज्ञान कहते हैं। तीन नंबर ऑप्शन सही होगा। भाषा का वह घटक जो ध्वनि की गति के अनुक्रम संचालन एवं उसकी रचना संबंधित नियम की चर्चा करता है उसे स्वर विज्ञान कहते हैं। क्वेश्चन नंबर देखिए सैंतालीस, वुडवर्थ के अनुसार स्मृति का आयाम नहीं है। स्मृति का आयाम नहीं है। पहला ऑप्शन है पुनः स्मरण, दूसरा धारण, तीसरा पहचानना, चौथा तर्क करना। आंसर होगा इसका कि स्मृति का आयाम नहीं है। तो स्मृति जो होती है वो पुनः स्मरण करती है, धारण करती है, पहचान भी करती है, लेकिन तर्क नहीं करती। यानी ऑप्शन चार जो होगा वह सही होगा। तर्क करना, स्मरण से तात्पर्य पूर्व सीखे गए विषयों या पाठों को चेतना में लाने में होता है। स्मरण की प्रक्रिया एक जटिल प्रक्रिया होती है जिसमें चार तरह की उपक्रियाएं होती है। पहला सीखना, दूसरा चारण करना, तीसरा प्रत्याहन और चौथा जो होता है पहचान करना। क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं अड़तालीस, टी ए टी डैश द्वारा, टी ए टी डैश द्वारा बनाया गया था। अल्पोर्ट के द्वारा, रोशार्क के द्वारा, मैस्लो के द्वारा या मरे के द्वारा। तो टी ए टी जो बनाया गया था वह बनाया गया था आपके किसके द्वारा, इस पर थोड़ा सा देखिएगा तो ये है आपका मरे के द्वारा, चार नंबर ऑप्शन। टी ए टी परीक्षण का निर्माण मरे द्वारा किया गया था। अब आइए अब हम लोग एच डब्ल्यू क्वेश्चन की बात करते हैं। हर पार्ट्स के बाद हम आपके लिए एक लेकर आते हैं और वह होता है एच डब्ल्यू। तो एच डब्ल्यू पार्ट्स को हम लोग थोड़ा सा गौर करते हैं। उनचास नंबर क्वेश्चन है, लक्ष्य निर्देशित व्यवहार में बाधा आना कहलाता है। लक्ष्य निर्देशित व्यवहार में बाधा आना कहलाता है अभिप्रेरण, संवेग, कुंठा, आक्रामकता। तो ये होता है आपका तीसरा ऑप्शन सही, कुंठा। लक्ष्य निर्देशित व्यवहार में बाधा आना कुंठा कहलाता है, यानी कुंठा फ्रस्ट्रेशन जिसको बोलते हैं। लक्ष्य निर्देशित व्यवहार में बाधा आना कुंठा कहलाता है। तीन नंबर ऑप्शन सही होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thanks for watching.